नमस्कार, हेलो एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो आपके लीवर की हेल्थ को अच्छा रखते हैं, कुछ ऐसे सुपर फूड जो आपके लीवर की हेल्थ को अच्छा रखते हैं, साथ में जो लीवर आपका अगली स्टेज पर गया है, जैसे फैटी लीवर इश्यूज़ आ रहे हैं, आपको सिरोसिस ऑफ लीवर का इश्यूज़ आ रहा है, उसको कैसे आप रिकवर करें उस स्टेज से, कैसे अपने लीवर को अच्छा रखें, कैसे उसकी हेल्थ को सुधारें। सबसे पहले आ, हम फूड के बारे में या फ्रूट्स के बारे में बात करेंगे जो आपके लीवर के इन्फ्लेमेशन को कम कर देते हैं और उनमें कई सारी antioxidant प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके लीवर की सेल्स को रिपेयर करने में हेल्प करता है और डैमेज सेल्स को ठीक करता है। तो सबसे पहला जो फ्रूट है वो है Beetroot एंड Carrot. इसका आप जूस का इंटेक कर सकते हो या फिर आप सैलड फॉर्म में ले सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे। इन जूसेस का इंटेक आप सुबह मॉर्निंग में भी कर सकते हो या फिर इवनिंग में भी कर सकते हो। सेकंड जो फ्रूट है वो है ग्रेप फ्रूट्स। इसमें कई सारे ग्रेप्स आ जाते हैं, जैसे ब्लैक ब्लैक ग्रेप होते हैं, ग्रीन ग्रेप्स होते हैं, ऑरेंजेस होते हैं, ये कई सारे इसी फॉर्म में होते हैं। इनमें क्या होता है, इनमें सबसे ज़्यादा antioxidant प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके सेल्स को रिपेयर करने में हेल्प करती है, साथ में डिटॉक्सिफिकेशन में हेल्प करती है, आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है। डिटॉक्सिफिकेशन का मतलब है कि जो जितना भी गंदगी आपके शरीर में है उसको बाहर निकालने में हेल्प करती है। सो इन चीज़ों का भी आप इंटेक कर सकते हो। इसको आप फ्रूट की फॉर्म में भी ले सकते हो, इसको आप जूसेस की फॉर्म में भी ले सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे। नेक्स्ट जो सबसे ज़्यादा antioxidant प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो Coffee में पाई जाती है और Green tea में पाई जाती है। ये साइंस में एक स्टडी हुई है जिससे Coffee जो है आपकी सेल्स रिपेयर में भी हेल्प करता है और जो आपके फैट सेल्स इकट्ठे हुए हैं उनको भी कम करने में हेल्प करता है। लेकिन अगर आप इसका ज़्यादा इंटेक करते हो तो वो डिसएडवांटेज भी हो सकता है। सो कोई भी चीज़ें लीजिए लेकिन किसी लिमिट में लीजिए। जैसे आप Coffee का इंटेक कर सकते हो, दिन में दो बार आप Coffee का इंटेक कर सकते हो, वो आपके सेल्स रिपेयर में हेल्प करेगी, जो आपकी फैट सेल्स इकट्ठा है उसको भी कम करने में हेल्प करती है। साथ में आप सुबह Coffee का इंटेक कर सकते हो या इवनिंग में Coffee का इंटेक कर सकते हो, Green tea ले सकते हो, लेकिन नॉर्मल टी जो आप मिल्क वाली टी लेते लेते हो उसको अवॉइड करिए। नेक्स्ट Avocado. Avocado में कई सारी लोट्स ऑफ एनर्जी होती है जो आपकी एनर्जी को बूस्ट करने में हेल्प करती है। जैसे लीवर के करके आपको कई सारी वीकनेस आती है तो आपकी वीकनेस को दूर करने में हेल्प करती है। साथ में इसमें कई सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जैसे antioxidant प्रॉपर्टीज़ होती हैं और साथ में डिटॉक्सिफिकेशन प्रॉपर्टी होती हैं जो आपके शरीर की गंदगी को बाहर निकालने में हेल्प करती है। साथ में आपके पेट की जो कोशिकाएं हैं उसको रिपेयर में हेल्प करती है और साथ में जैसे आपको कई सारी प्रॉब्लम आती है जैसे एसिडिटी आती है या गैस्ट्रिक इश्यूज़ होते हैं उसको भी ठीक करने में हेल्प करती है और आपके गट सिस्टम को हेल्दी रखती है। नेक्स्ट सबसे ज़्यादा आपको Green vegetables लेनी है, फ्रूट का ज़्यादा इंटेक करना है, जूसेस फ्रूट का ज़्यादा इंटेक करना है जो आपके सेल्स रिपेयर में भी हेल्प करेगी और आपकी बॉडी में भी एनर्जी अच्छी रखेगी। जैसे आपको वीकनेस होती है, कई सारे ऐसी माइक्रो डेफिशिएंसीज आपकी बॉडी में होती है वो तो वो पूरा करने में हेल्प करेगी।
सो, आप ज़्यादा से ज़्यादा Green वेजिटेबल का इंटेक करें, सब्जियां लें ज़्यादा, जैसे करेला होता है या फिर पालक होता है, मेथी होती है, आप कोई भी सब्जी का इंटेक कर सकते हैं। नेक्स्ट आप Nuts ले सकते हैं। Nuts में बी ट्वेल्व प्रॉपर्टीज़ ज़्यादा होती हैं, जो कई सारी इसमें भी antioxidant प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और जैसे Nuts में आप आलमंड ले सकते हैं, अखरोट ले सकते हैं, सो आप इनका इंटेक कर सकते हैं। वो आपके गट सिस्टम को भी हेल्दी रखेगी, आप liver के सेल्स को भी रिपेयर करेगी, तो आप इन सब का इंटेक कर सकते हैं। नेक्स्ट आप Flaxseeds का इंटेक कर सकते हैं। Flaxseeds को आप भिगो के भी ले सकते हैं या फिर आप जैसे आप सैलड लेते हैं उसमें भी आप इसको स्प्रेड करके ले सकते हैं। इसमें भी कई सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। बी ट्वेल्व इसमें कई ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट आप Turmeric का इंटेक कर सकते हैं। इसमें कई सारी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके inflammation को कम करने में हेल्प करती हैं। जैसे liver में आपको कई सारे डिजीज़ के करके inflammation आ गए हैं तो वो inflammation में भी कम कर सकती है। Turmeric को आप किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं, गर्म पानी में डाल के ले सकते हैं या फिर जैसे गाय का दूध होता है जो फैट फ्री मिल्क होता है उसमें भी Turmeric डाल के आप ले सकते हैं। ये कई सारी डाइट्स हैं जो आप घर बैठे फॉलो कर सकते हैं, अपने liver को की हेल्थ को अच्छा रख सकते हैं, कई सारी जो बीमारी आपको हुई है उसको कम कर सकते हैं। प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, आगे डिजीज़ को ना बढ़ने दे, पहले उसको क्योर करें। अपनी मेडिकेशंस के ज़रिए, अपनी diet के ज़रिए, अपनी एक्सरसाइज के ज़रिए आप तीनों चीज़ों पे ध्यान रखें। इसी के साथ साथ अगर कोई भी इश्यूज़ आपको देखने को मिल रहा है, जैसे कोई liver प्रॉब्लम आपको आ रही है, हमारे नीचे दिए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम से सलाह ले सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम का राइट सोल्यूशन ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।